इत्वारी अनाज बाजार में चंद्रा एंड कंपनी है इसके संचालक कमल नामक व्यापारी से कर्मचारी पार्थ चावडा ने 20 लाक रुपे लिये और इत्वारी के ही भुतडा लॉकर में जमा कराने जा रहा था इसी दोरान पास से छे लुटोरों ने बीच रास्ते में उसे खेर लिया था इस मामले में पुलीस ने पाज आरोपियों को हिरासत में लिया है घटित प्रकरन को जिस तरह से अंजाम दिया गया था उसे माना जा रहा था कि किसी ने आरोपियों को टीब दी हो घटना के बाद से संदिक्दों की धर पकड़ पुलीस द्वारा जारी थी, देर रात को एक संदिक को पकड़ा गया, कड़ी पूशता जारी थी, लेकिन कोई थो सुराग नहीं मिला यही नहीं घटित प्रकन से लूट की रकम हवाला की होने की भी चर्चा थी, पुलीस द्वारा रुपियों की खोजबी शुरू थी इसे दर्म्यान, पुलीस ने CCTV फुटेश के आधार पर पाच रुपियों को गिरफतार किया है पुनांक 27 सितमबर को रात को करीबन आठ बजे पुलीस को जानकारी मिली कि एक वेक्ती बैग में कुछ कैश लिये जा रहा था, उसको पाच लोगों ने उसे अड़ा कर, उसके ओपर चाकु से जानलेवा हमला करकर उसकी बैग छीनी, जिसमें करीब 20 लाग के करीबन कैश जब जानकारी मिली तब खुली स्टेशन के साथ में क्राइम ब्रांच का फूरा स्टाफ वहां पर होज गया और इन्वेस्टिगेशन की शुरुवात हुई, और कल रात देव क्राइम ब्रांच के यूनिट टीम में इस वारदात में इसको जिनोंने अंजाम दिया ऐसे चा आठ आरोपियों को ताबे में लिया है, उनसे पूस्ता चल रही है, इनको अरेस्ट करने के बाद इन चार लोगों के कस्टडी से हमें करीमन 14 लाग की करिब कैश, तीन मोटर साइकल्स, और एक चाकू बारा मत किया गया है, एक आरोपी अभी भी फरार है, उसकी हम लोग त टिप देकर और पूरी तरह रेकी करके इन्होंने इस गटना को अंजाम दिया था, और जिसने टिप दिया है, वह एक कमपनी में काम करने वाला लड़का है, और जो चार लड़के हैं, उनमें से कुछ लोग जो है, कुछ लड़के हैं, यह अभी बीकॉम की पढ़ाई कर र कार्ड बना के इसमें कोई बड़ी कारवाई कर सकते, तो उसका भी हम लोग जायजा ले हैं। निवासी तान पेट पाच पावली नाकपूर बताए जा रहे हैं। पुलीस ने आरोपियों से कुल पंद्रा लाग उन पचास हजार का मुद्यमाल जब किया है। कैमेरा परसन अकलेश भारिद्वाश के साथ शितिजादेश मुख बीसीन नियोज नाकपूर